नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल MOBILE MENTOR में आपका स्वागत है। अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाले तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। आगे बढ़ने से पहले आपको एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ। आप हमें इंस्टाग्राम पेज पर भी अभी फॉलो कर सकते हो, क्या डॉट MOBILE MENTOR। आप ये इंस्टाग्राम पेज पर सर्च कीजिए और हमें फॉलो कीजिए ताकि आपको इंस्टाग्राम पेज के ऊपर भी हमारे लेटेस्ट वीडियो की जो आने वाली नोटिफिकेशन है वो वहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा आप हमारे एक चैनल और एक ग्रुप को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, वहाँ पर आप जाके सर्च कीजिए at the rate MOBILE MENTOR, तो वहाँ पर आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और at the rate mobile underscore mentor इसमें हमारा ग्रुप मिल जाएगा। तो आप ग्रुप ज्वाइन करके स्टूडेंट डिस्कशन में आप इन्वॉल्व हो सकते हो। आज के सेशन में हम लेने वाले हैं percentage based question lesson 3 examination and marks. हमने लास्ट जो लेक्चर में हैं थे वो Examination बेस्ड क्वेश्चन देखे थे, अब हम Marks बेस्ड क्वेश्चन देखने वाले हैं। तो देखिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, पूरी तरीके से अंत तक ये वीडियो ज़रूर देखिए, because ये जो, जो भी क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर सॉल्व क्वेश्चन हैं, तो आपको ज़रा ध्यान रखना है क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त। तो देखिए आशा रखता हूँ कि आपने जो है इसका पार्ट 1 देख लिया होगा। जो भी नए कैंडिडेट्स है वो पार्ट 1 देख लें, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी, आप परसेंटेज पार्ट 1 ज़रूर देख लीजिएगा। अभी जो है हम क्वेश्चन लेने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 7। देखिए क्वेश्चन नंबर 7 क्या कहता है, in a school examinations, in school examination a candidate who score 30 percentage of marks fail by 24 marks. ठीक है, देखिए समझिए आप, सबसे पहले क्वेश्चन को समझिए। In a school examination a candidate who score 30 percentage of marks fail by 24 marks, यानी कि जो बंदे ने 30 परसेंटेज मार्क्स ऑब्टेन किए हैं वो क्या हो गया, फेल हो गया। फेल किसमें, कितने मार्क्स से हो गया, 24 मार्क्स से। ठीक है, and other candidate who secure 35 percentage, जिसने 35 परसेंटेज मार्क्स ऑब्टेन किया है, 35 परसेंटेज ऑफ मार्क्स, ठीक है, मैं of maximum marks gets 16 marks more than the passing marks. तो ये तो पास तो हो गया, बट पासिंग मार्क्स से कितना ज़्यादा लाया, 16 मार्क्स ज़्यादा आया। अब आप यही चीज़ समझिए, ठीक है, आपको क्या बोला है, 30 परसेंटेज ऑफ मार्क्स जो है जो लाया वो 24 मार्क्स से फेल हो गया, और जिसने 35 परसेंटेज मार्क्स लाया वो 16 मार्क्स ज़्यादा आए उसके पासिंग मार्क्स से। द मैक्सिमम मार्क्स इज, तो पेपर कितने मार्क्स का था आपको ये पूछा गया है। तो समझिए सबसे पहले क्वेश्चन क्या कहता है। देखिए यहाँ पर क्या हुआ है कि इसके जो पासिंग मार्क्स थे उसमें से ये 24 मार्क्स इसको कम मिले। अगर इसको समझिए पासिंग मार्क्स में जो भी पासिंग मार्क्स था वॉट एवर आप ले लो, आप 50 ले लो, 40 ले लो, जो भी, उससे 24 मार्क्स उसके कम आए।
और जबकि यहाँ पर क्या हुआ, पासिंग मार्क्स से इसको कितने मार्क्स ज़्यादा मिले, सोलह मार्क्स। तो चलो एज्यूम कर लेते हैं कि चलो पासिंग मार्क्स सिक्सटी है, ठीक है, कोई भी एज्यूम कर लेते हैं, इसमें से चौबीस हमने माइनस कर दिया तो हमें ये जो बंदा, पहला जो बंदा है उसके मार्क्स मिल जाएंगे। तो साठ में से चौबीस गया, कितना बनेगा, थर्टी सिक्स मिला। और इसमें इसको कितना मार्क्स मिला, साठ प्लस सोलह, इसे क्लियर, तो ये सेवेंटी सिक्स हो जाएगा। तो जब देखिए इन दोनों के बीच का मार्क्स का डिफरेंस कितना है, समझ में आ रहा है ये, तो ये थर्टी डिफरेंस है इन दोनों के मार्क्स के बीच में, सॉरी हाँ फोर्टी डिफरेंस है, फोर्टी, ठीक है, फोर्टी का डिफरेंस है। और जबकि यहाँ पर परसेंटेज में कितना डिफरेंस है, थर्टी फाइव माइनस फिफ्टी, देखो ये वाला ज़्यादा है, ठीक है, इसके मार्क्स ज़्यादा है, तो फाइनली मैं सेवेंटी सिक्स में से थर्टी सिक्स माइनस कर रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर क्या बन रहा है, फाइव परसेंट बन रहा है। आपको एक चीज़ समझ में आई, ये चीज़, ये देखो यही इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर कई सारे कैंडिडेट इसमें गड़बड़ करेंगे, मैं आपको इसको कंसेप्चुअल ले जा रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको ट्रिक करवाऊंगा इसमें, ठीक है। पहले समझ लीजिए, थर्टी परसेंटेज ऑफ मार्क्स है वो फेल हो गया, इसको कितने मार्क्स मिले, चौबीस marks. Thirty five percent of marks है वो पास हो गया, बट उसको पासिंग मार्क्स से सोलह मिले, सोलह मार्क्स ज़्यादा मिले, इसको पासिंग मार्क्स से चौबीस मार्क्स कम मिले, तो पासिंग मार्क्स माइनस चौबीस और पासिंग मार्क्स प्लस सोलह। तो फाइनली अगर हम ये दोनों का अगर एडिशन कर देंगे, ये बोले माइनस प्लस है, बट देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये यहाँ पर सेवेंटी सिक्स माइनस थर्टी सिक्स तो ये फोर्टी बना, तो उसी तरीके से ट्वेंटी फोर प्लस सिक्सटीन फोर्टी ही बना। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, इन परसेंटेज का डिफरेंस क्या है, फाइव परसेंट। फाइव पे अगर फोर्टी का डिफरेंस है तो हंड्रेड पर कितना, तो सीधा ही मैं मिल जाएगा forty into hundred upon five, तो answer will be eight into hundred eight hundred, तो ऑप्शन विल बी ए. समझ में आया? देखिए वीडियो को आप एक बार रिवाइंड करके देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। समझिए आप, आपके जो पासिंग मार्क्स थे उससे चौबीस मार्क्स कम आए, तो आप कोई भी पासिंग मार्क्स एज्यूम कर सकते हो, आप हज़ार भी कर सकते हो, पचास भी कर सकते हो, चालीस भी कर सकते हो, ठीक है, बट आप जो है वो चौबीस से नीचे मत ले जाना, बिकॉज यहाँ पर ट्वेंटी फोर मैक्सिमम मार्क्स हैं जो कि नेगेटिव फिगर है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपने कोई भी अगर यहाँ पर मार्क्स जो एज्यूम किए हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हो क्या रहा है समझिए, आपने मैंने यहाँ पर सिक्सटी लिया, सिक्सटी में से ट्वेंटी फोर गए तो थर्टी सिक्स मार्क्स इसके लाए आए हैं एक्चुअल मार्क्स, एंड सिक्सटी में सोलह प्लस करूँगा, ये जो पासिंग मार्क्स से ज़्यादा है तो वो मेरे मिल गए। अब इन दोनों का डिफरेंस और ये परसेंटेज का डिफरेंस, ये इक्विवेलेंट अमाउंट होगी, ये फाइव परसेंट इक्विवेलेंट टू फोर्टी बना, तो फाइव इक्विवेलेंट टू फोर्टी, तो hundred equivalent to what, forty into hundred upon five, तो यहाँ पर देखिए ये एट हंड्रेड बन गया। तो फाइनली क्या हो रहा है, ये जो नेगेटिव एंड पॉजिटिव जो यहाँ पर ये है, ये फाइनली दोनों डिफरेंस ही है इसका। आप देखिए ये डिफरेंस है ट्वेंटी फोर प्लस सिक्सटीन कीजिए, आपको सीधा ही फोर्टी मिलेगा, ठीक है। तो आपको जो है यहाँ पर डायरेक्टली आपका ऑप्शन ए आंसर के तौर पे बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ही आसानी के साथ आप आंसर डिटेक्ट कर सकते हो। क्लियर है?
कोई डाउट या कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन बहुत ही ईजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा ही है, कुछ कुछ डिफरेंट लैंग्वेज का है, तो इसको भी हम समझते हैं। देखिए अभी जो है आपका बेसिक कैलकुलेशन थ्रू हमें फटाफट कैलकुलेशन करके आंसर देना है। उसमें आपको basic maths, Vedic maths and simplification, ये तीनों चीज़ों की ज़रूरत रहेगी, तभी जाके आप ये क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। Next, in an examination it is required to get thirty six percentage of marks, maximum marks to pass. Thirty six percentage maximum marks to pass. तो यहाँ पर क्या होगा समझिए, in an examination it is required to get thirty six percentage of maximum marks to pass. तो हंड्रेड जो है उसमें जितने भी हंड्रेड मार्क्स, जो भी हंड्रेड मार्क्स का पेपर है हंड्रेड परसेंटेज, उसमें से थर्टी सिक्स परसेंटेज पासिंग मार्क्स है, ठीक है। एक स्टूडेंट को एक सौ तेरह मार्क्स मिले, एक स्टूडेंट को कितने मार्क्स मिले, एक सौ तेरह मार्क्स मिले, and declare fail by eighty five marks. अब वो फेल हो गया कितने मार्क्स से, एटी फाइव मार्क्स से। अब सोचिए, एक चीज़ सोचिए, अगर मैं इसमें अगर मैं इसमें एटी फाइव मार्क्स प्लस कर दूँ तो क्या ये पास हो जाएगा या नहीं होगा, ठीक है। और स्टूडेंट गोट वन वन थ्री मार्क्स, एक सौ तेरह मार्क्स जो है ये बंदा लाया है और पचासी मार्क्स से फेल हो गया। तो अगर हम इसमें अगर इसको एटी फाइव मार्क्स दे देते हैं तो क्या ये पास हो जाएगा? तो चलो हम इसको पहले हम पास कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बन जाएगा one ninety eight, is it clear? यानी कि पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए, वन नाइन्टी एट। पास होने के लिए परसेंटेज कितने चाहिए, थर्टी सिक्स परसेंटेज। अब समझ में आ रहा है ये आपको, ये आपका इक्वेशन बन गया thirty six percentage, thirty six percentage of x is equal to one ninety eight, सीधा बन गया ना, समझ में आ रहा है। आप ऐसे भी लिख सकते हो thirty six equal to one ninety eight, तो हंड्रेड इक्वल टू what, समझ में आ रहा है। या तो फिर आपके पास दूसरा भी एक इक्वेशन है, आप यहाँ पर देखो मैं तीन इक्वेशन बना रहा हूँ। पहला thirty six percentage equal to one ninety eight, तो हंड्रेड इक्वल टू what. दूसरा थर्टी सिक्स परसेंटेज पे मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, हंड्रेड, तो वन नाइन्टी एट पे कितना होगा, ठीक है। तीसरा यहाँ पर ये वाला जो मैंने बनाया था thirty six percentage of x is equal to one ninety eight, because reason is that, देखिए यहाँ पर जो है हमें एक चीज़ देखो, मैं कैलकुलेशन बाद में, पहले कंसेप्ट समझ लीजिए। अगर आपने कंसेप्ट समझ लिया ना तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत ही आसान हो जाएगा। तो देखिए 113 मार्क्स लाया और 85 मार्क्स से फेल हो गया। अगर हम उसको 85 मार्क्स अगर उसको दे देंगे तो हम वो पास हो जाएगा और हमें पासिंग मार्क्स भी मिल जाएगा। तो इसकी वजह से ये आपका इक्वेशन बन गए तीनों के तीनों, और तीनों इक्वेशन का कैलकुलेशन तो सेम ही आने वाला है, वन टू थ्री, ठीक है। तो 198 ninety eight into hundred divide by क्या बनेगा, थर्टी सिक्स, is it clear? और यहाँ पर भी ये हंड्रेड परसेंटेज ही है, हाँ, thirty six percentage is equal to hundred percentage यही बनेगा। तो आप इसका डबल जीरो नीचे मत लगा देना।
तो देखते हैं अब इसका आंसर क्या बनेगा। तो देखिए इसको हम one nine eight double zero को थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे, थर्टी सिक्स फाइव जा वन एटी। अब यहाँ पर बना कितना one eight zero, thirty six five जा वन एटी और यहाँ पर एक ज़ीरो लगा दो, यानी कि पास होने के लिए मैक्सिमम मार्क्स कितने चाहिए पाँच सौ पचास। समझ में आ रहा है, हंड्रेड परसेंटेज मैक्सिमम पासिंग मार्क्स, तो उसी तरीके से पाँच सौ पचास जो है वो मैक्सिमम पासिंग मार्क्स होंगे। Is it clear? तो देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसानी के साथ सॉल्व हो रहा है। Now we are moving on the next one. Next समझते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, in an examination a candidate score twenty three percentage of twenty three percent but fail by twenty four marks. अब देखिए एक बंदा जो है उसने ट्वेंटी थ्री परसेंटेज मार्क्स लाया, ठीक है, ऑफ मैक्सिमम मार्क्स, ठीक है, और फेल हो गया कितने मार्क्स से, ट्वेंटी फोर मार्क्स से। अब देखो आप ये गलती मत करना कि twenty three percentage and twenty four marks आप इसको ऐड कर दो। आप पहले समझिए twenty three percent and twenty four marks ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, ये परसेंटेज में वैल्यू है और ये नंबर्स में वैल्यू है, ठीक है। अब आप समझिए अगर वो ट्वेंटी थ्री परसेंटेज ऑफ एक्स है यानी कि मैक्सिमम मार्क्स है, एक काम करते हैं हम ऐसा लिखते हैं twenty three percentage of M plus twenty four marks कर देंगे तो हमें पासिंग मार्क्स मिल जाएंगे। Is it clear? तो यहाँ पर पासिंग मार्क्स कितने हैं, thirty five percentage. Thirty five percentage कितने हैं, पासिंग मार्क्स हैं। तो thirty five minus twenty three percentage हम सीधा ही माइनस कर देंगे इन दोनों को, समझिए इन दोनों को माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिलेगा, इन दोनों का डिफरेंस, जो पास होने के लिए जो डिफरेंस है वो। और देखिए यहाँ पर हमें ऑलरेडी ये ट्वेंटी फोर मार्क्स के तौर पे डिफरेंस दिया गया है, दिखाई दे रहा है आपको, समझ में आ रहा है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस यही है। आप देखिए बिकॉज रीजन इज दैट, देखिए आप वन सेकेंड में बता रहा हूँ, ध्यान से समझिए। If an examination a candidate score twenty three percentage of marks but fail by twenty four marks, if the passing marks is thirty five percent. अब देखिए अगर हम इसको इन दोनों को प्लस कर देंगे तो पासिंग मार्क्स मिल जाएगा जो कि thirty five percentage of x है। तो ये सामने ले जाओ तो ये ट्वेल्व परसेंट ही बनेगा, तो twelve percent equal to twenty four, तो हंड्रेड इक्वल टू व्हाट, तो सीधा ही answer hundred percent equal to what, तो twenty four into hundred divide by twelve, तो इसका मार्क्स मिल जाएगा टू हंड्रेड। बहुत ही आसानी के साथ हम क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, बहुत ही आसानी के साथ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको नहीं समझ में आया तो आप वीडियो को एक बार वापस देखिए।
क्वेश्चन बहुत ही इजी है, आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन वैसा ही है, हम लेते हैं टेन नंबर का क्वेश्चन। और student score twenty eight marks but fail by two marks, ये पास मार्क्स इज फोर्टी परसेंटेज, यानी कि देखो ट्वेंटी एट मार्क्स है बट फेल हो गया दो मार्क्स से, यानी कि इसको पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए, थर्टी मार्क्स। पास होने के लिए परसेंटेज कितने चाहिए, फोर्टी, तो फोर्टी इक्वल टू थर्टी, तो हंड्रेड इक्वल टू व्हाट, सीधा ही इक्वेशन बन गया। समझ में आ रहा है? देखिए ये दोनों जो है इक्विवेलेंट वैल्यू है, या तो आप ऐसे भी लिख सकते हो फोर्टी पे मैक्सिमम मार्क्स कितना है हंड्रेड, तो थर्टी पे मैक्सिमम मार्क्स कितना बनेगा। आप ये इक्वेशन आप ऐसे मिला सकते हो, तो thirty into hundred divide by forty, तो ये गया ये गया ये गया twenty five, twenty five into three कितना बनेगा सेवेंटी फाइव, तो seventy five marks is your answer. तो पास मीन्स मैक्सिमम मार्क्स कितने थे सेवेंटी फाइव, जबकि पासिंग मार्क्स कितने थे थर्टी, पासिंग परसेंटेज कितने थे forty percentage. Is it clear? देखिए क्वेश्चन बहुत ही आसान है, आपको अपने लेवल पे क्वेश्चंस को सॉल्व करना ही पड़ेगा, ठीक है। Next one, the maximum marks is one fifty, maximum marks कितना है one fifty. A candidate score forty eight marks but fail by twelve marks. देखिए एक कैंडिडेट ने फोर्टी एट मार्क्स लाए बट वो फेल हो गया, कितने मार्क्स से, बारह मार्क्स से, यानी कि अगर हम उसमें उसको पास कर दो, अगर उसमें हम बारह मार्क्स प्लस कर देंगे तो वो पास हो जाएगा और यानी कि हमें पासिंग मार्क्स भी मिल जाएंगे। What is the percentage of pass? अब देखिए आपको परसेंटेज ऑफ पास मार्क्स बोला है, आपको अमाउंट नहीं बोली है, सॉरी यानी कि मार्क्स नहीं बोले कि कितने मार्क्स, परसेंटेज बोला है। तो 150 पे पास होने के लिए कितने मार्क्स चाहिए सिक्सटी, तो हंड्रेड पर कितने चाहिए, तो sixty into hundred upon one fifty, ये जीरो गया ये जीरो गया, तो ये यहाँ पर बन जाएगा फोर्टी परसेंटेज। तो ये forty percentage option C will be your answer, final outcome. बहुत ही आसानी के साथ आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। Is it clear? कोई दिक्कत नहीं है। तो जस्ट सिंपल है, हमने बहुत ही आसानी के साथ क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। आशा रखता हूँ आप सभी को डाउट्स क्लियर हो रहे हैं और आपको समझ में आ रहा है। देखिए मैं वन बाय वन सभी क्वेश्चंस टैकल कर रहा हूँ ताकि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट ना हो, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा ये सभी के सभी क्वेश्चन जो है वो Examination क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस जो है जो भी पेपर में उसी में से मैंने ये क्वेश्चंस उठाए हैं। तो अर्लियर जो भी क्वेश्चंस थे मीन्स Examination में जो पूछे गए वो क्वेश्चंस हम समझ रहे हैं, ताकि क्या है कि आपको भी मालूम पड़े कि कौन से लेवल के क्वेश्चंस आ रहे हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में हम यहीं पे रुकते हैं, हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Thank you guys for watching this video.